शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। शहर के दिव्यांग रेणुका बिड़कर इस महिला का अपने न्याय के लिए दर दर के ठोकरे खाना पड़ रहा है। रेणुका ने दिव्यांग होने का गैरफायदा उठाने वाले झारखंड निवासी आरोपी पति राजेश सिंह ने दूसरी शादी कर अप्लास्टिक एनीमिया ब्लड कैंसर से पीड़ित दिव्यांग रेणुका बिड़कर की जिंदगी पूरी तरह से प्रभावित कर दी। ऐसी स्थिति में रेणुका बिड़कर को छोड़कर आरोपी राजेश सिंह शहर छोड़कर भाग गया। पेश है हमारे संवाददाता संजय मीरे की ये रिपोर्ट।
दिव्यांग व्यक्ति चाहे तो आसमां को जमी पर ला सकता है। कुछ करने गुजरने की चाहत हो तो दिव्यांग व्यक्ति अच्छे हाथ पांव वाले व्यक्ति को भी अपनी दृढ़ निर्भरता के साथ पीछे छोड़ सकती है। भारत में दिव्यांगों की संख्या लाखों में है। आज भी कुछ ऐसे भी दिव्यांग है जो अपने आत्मसम्मान और गरिमा को बरकरार रखने के लिए छोटे बड़े व्यवसाय उद्योग को शुरू करके अपना और अपने सहकर्मियों का जीवन यापन अच्छे से कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मल्टी टैलेंट से दिव्यांग महिला की जिन्होंने कानून की पढ़ाई की है और वे अच्छी शिक्षित है। रेणुका बिड़कर इस महिला ने जिंदगी में अपनों से ठोकर खाकर उससे संभलने के लिए खुद अपने हाथों से गरम मसाला, बिरयानी मसाला, हल्दी मिर्ची पाउडर आदि ऐसे अनेक वस्तुओं का निर्माण कर और उन मसालों के पदार्थों की पैकिंग कर बेचते रहते हैं। आशादीप गृह उद्योग की यह है संस्थापिका रेणुका बिड़कर। और प्लास्टिक एनीमिया इस ब्लड कैंसर से पीड़ित दिव्यांग रेणुका बिड़कर, इनके जीवन में कभी-कभार एक ऐसा भी मोड़ आ जाता है जब कोई उनका अपना नहीं होता है, तो उस समय हमदर्द बनकर सहयोग करने के उद्देश्य से नजदीकी बढ़ाकर बाद में उस व्यक्ति मानसिक टॉर्चर करना, आर्थिक रूप से प्रताड़ित करना आदि कई ऐसे बातें उस व्यक्ति ने इस रेणुका बिड़कर महिला से की थी, जिसका नाम रेणुका बिड़कर इन्होंने अपने पति के रूप में बताया राजेश कुमार सिंह। मूलतः झारखंड का राजेश कुमार सिंह, इस व्यक्ति ने मानसिक रूप से रेणुका बिड़कर को टॉर्चर करने के लिए साइकोलॉजी की दवाई बिना किसी डॉक्टर के जांच किए बगैर रेणुका बिड़कर को दी थी, जिससे रेणुका बिड़कर इस महिला का स्वास्थ्य बुरी तरह से प्रभावित भी हुआ है। इतना ही नहीं तो इस आरोपी राजेश सिंह ने रेणुका की मांग में सिंदूर भरते हुए शादी भी की थी, लेकिन दो साल बाद इस व्यक्ति ने अब दूसरी शादी की और इन्हें बीच मझधार में छोड़कर nagpur शहर से नौ दो ग्यारह यानी रफू चक्कर होकर निकल गया। अब रेणुका अपनी न्याय के लिए, अपनी मांगों के लिए कानून से लगातार न्याय की गुहार कर रही है। अब तक रेणुका बिड़कर इन्हें पुलिस प्रशासन द्वारा कोई भी मदद नहीं मिली है, ऐसी जानकारी उन्होंने INBCN के समक्ष दी है।
कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। कुछ इसी कहावत को चरितार्थ करते हुए शहर की एक ऐसी दिव्यांग महिला जो अपना काफी अच्छा कामकाज कर रही है, मगर अफसोस कि उन्हें एक ऐसी परेशानी से जूझना पड़ रहा है जिसके चलते सरकार हो, पुलिस प्रशासन हो, ये कोई भी उन्हें सहयोग नहीं कर रहे हैं। हाल ही में उनका एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें उस महिला को काफी परेशानी थी। जी हाँ, अब हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं और रेणुका बिड़कर उस महिला का नाम है जो पूरी तरह से दिव्यांग है, लेकिन मसाला का एक व्यापार करती है, व्यवसाय करती है, अपने और अपने आ, मित्रों का गुजर बसर करने के लिए और अपने बच्ची का पेट पालने के लिए इस तरह के काम करती है। आइए उन्हीं की तरफ चलते हैं और उनसे जानना चाहेंगे। मैम, ये बताइए कि जिस तरह से आपने एक वीडियो वायरल आपका हुआ है जिसमें आप काफी रोती नजर आई, क्या ऐसी परेशानी थी जिसके चलते आपको रोना पड़ा? क्या किससे शिकायत, किससे, आखिर क्या क्या माजरा क्या है?
एक्चुअली मैंने 28 बारह 2019 को बजाज नगर पुलिस स्टेशन में एफआईआर के लिए अप्लाई किया था। एक्चुअली मेरे डिसेबिलिटी का फ़ायदा उठाते हुए एक इंसान ने मेरी पूरी ज़िंदगी ख़राब कर दी। इतने साल मुझे एक कैद की तरह रही हूँ मैं और मेरा हर चीज़ में प्रताड़ित प्रताड़ित हुई हूँ मैं, प्रताड़ित महिला हूँ। इतना सब होने के बाद मैंने एक हिम्मत करके, एक दिव्यांग होते हुए एक हिम्मत करके मैं गई हूँ कि इसने मुझे ठगा है, हर चीज़ से ठगा है, मुझसे शादी की है। मेरी शादी होने के बाद उसने दूसरी भी शादी की। जब मुझे वो पता चला, मैंने तुरंत पुलिस कंप्लेंट की थी। उसके बाद 2017 से बोलो, मैं वारंवार लीगल इसका दरवाज़ा खटखटा रही हूँ। मैंने अभी एफआईआर के लिए भी दिया, लेकिन मेरा सब सबूत होने के बावजूद भी पुलिस वालों ने मुझे बोला कि आपके पास सफिशिएंट सबूत नहीं है। मेरी हर चीज़ को टाला गया है। ऐसा मुझे लगता है कि जानबूझ के मेरा केस नहीं करना चाह रहे हैं। इवन मेरे गवाह को पास जाके उन लोगों ने स्टेटमेंट भी गलत लिए, जो बताना चाहते हैं वो उन्होंने लिखा भी नहीं है और मुझे बोले हैं कि आपके पास सफिशिएंट सबूत नहीं है, कुछ नहीं है।
अब आप ये बताइए कि जिस आदमी ने आपको परेशान किया है, जिसका बा, आप बार बार जिक्र कर रही हो, क्या नाम है उनका? और पुलिस प्रशासन मदद नहीं कर रही है, ऐसा भी आरोप आप लगा रही हो, इसके बारे में क्या है ये बताइए।
उसका नाम राजेश कुमार सिंह है उसने मुझसे शादी की थी 2012 में और उसके बाद मुझे पता भी नहीं था। उसने संस्था के थ्रू भी मेरा बहुत यूज़ किया है। एक्चुअली मैं डिजेबल हूँ, इसलिए मेरे माँ बाप ने मुझे बहुत अच्छा पढ़ाया, परवरिश दी और मैं कुछ दिव्यांग लोगों के लिए कुछ करना चाहती थी। इस इसलिए मेरे को एक संस्था खोलनी थी, लेकिन यह इंसान ने मुझे वो खोलने को लगाई थी। मेरे को सिर्फ इच्छा थी, मैं अपने हिसाब से खोलने चाह रही थी, लेकिन इसने मेरे को खोलने को लगाई और फिर उसके बाद इसने संस्था को अपने हाथ में लिया। मेरे को पेट जैसा यूज़ किया गया है, मेरे संस्था को यूज़ किया गया है और मेरा सब काम ठप हो गया। तो इसलिए मेरे को इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ है लाइफ में। और मेरा जो भी मेरा आज तक जो रुइन हुआ है, जो मेरी टैलेंट्स थे, कैपेबिलिटीज़ थी, जो मेरी इच्छा थी, वो धरी की धरी रह गई। मैं कुछ भी कर नहीं पाई लाइफ में। और आज मेरे को ऐसी कंडीशन है कि आज मैं ये चाहती हूँ कि मुझे न्याय मिले।
अब आप क्या चाहती हो?
जो इतने सालों से मैं जा रही हूँ, इतने महीनों से जा रही हूँ, इतने सालों से मैं जा रही हूँ कि मेरे को न्याय चाहिए कि मेरा भी कोई अस्तित्व है। कोई भी आके इस तरह मेरे लाइफ से, मेरे शील से खिलवाड़ नहीं कर सकता है। और मेरे को आज इस उम्र में, जो कि मैं कितने साल पहले काम करती थी, आज मुझे फिर से चालू करके मेरा सब ये काम बंद करवाया गया था, सब प्रॉब्लम में डाल दिया गया मुझे। और इस उम्र में आज मुझे मेरे को बच्ची के बारे में सोचना पड़ रहा है, खुद के बारे में सोचना पड़ रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक दिव्यांग हूँ, एक महिला हूँ करके मेरा केस पहले लेना चाहिए, जो कि मेरे को मटिया दिया जाता है। बोलते हैं कि तुमको नहीं, तुम्हारा कोई रीज़न नहीं है, कोई है नहीं है नहीं। इसका मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं किसी अच्छे इंसान पे आरोप लगा रही हूँ, जो कि वो अच्छा इंसान है नहीं। उसने कितने सारे लोगों को बर्बाद किया है मेरे अलावा, लेकिन मुझे कोई न्याय नहीं मिल रहा है। इसलिए मैं चाहती हूँ कि मुझे न्याय मिले। इसके लिए मैंने वीडियो भी वायरल की, हर किसी के पास जाती हूँ मैं। दस बार मैं बजाज नगर पुलिस स्टेशन में भी गई हूँ और बोली हूँ कि मुझे चाहिए, लेकिन मुझे अभी INBCN NEWS जो है आपकी, उससे मेरे को एक अपेक्षा है कि कम से कम आप तो भी कुछ न्याय मिला देंगे, क्योंकि मैंने ये सोचा है कि मीडिया में बहुत बड़ी ताकत होती है। और आज मैं ये सोच रही हूँ कि भगवान की तरह आके आप मुझे, जिस तरह मैंने वीडियो में बोला था कि कोई तो भाई बहन आएगा कि आप, मैं भी आप लोगों में से एक हिस्सा हूँ, मुझे मदद कीजिए, तो कम से कम आप लोग मेरी प्रॉब्लम को समझ के मुझे you will definitely help me. I need your cooperation and I need cooperation of everybody, because this is very, this is my very crucial stage and I need help. Very, I'm very anxious that somebody should come and help. If I'm, <clears throat> अगर मैं राइट के लिए लड़ रही हूँ, if I am fighting my for my right, being so many problems, I am suffering from leukemia, aplastic anemia, I am 88% disabled, and still I am struggling hard for justice. So I should get justice definitely. And I am not wrong. I know that thing. I am damn confident that I am right. I am true.
I can not fight with anybody like that only. Everybody has their own life. I can not waste time for anybody else like that. जब मेरे साथ हुआ है तभी मैं चाहती हूँ कि बाहर आए और मेरा देख के और महिलाएं आगे आए कि वो अपने न्याय के लिए लड़े। मैं चाहती हूँ और आप मुझे मदद कीजिए।
आपका पूरा नाम बोलो।
मेरा नाम रेणुका बिड़कर है। मेरा नाम रेणुका बिड़कर है और मैं बीकॉम पढ़ी हूँ और बहुत स्ट्रगल से मेरे पेरेंट्स ने मुझे पढ़ाया है। बहुत सारा चीज़ों का नॉलेज दिया है कि अपनी बेटी तरक्की करे, आगे जाके कुछ करे। आज मेरे माँ बाप कोई भी नहीं, अगर वो चाह दे रहते तो उनको मेरी दशा देख के बहुत बुरा लगता था। ये सब चीज़ों के लिए उन्होंने मुझे इतना ज़्यादा ये नहीं किया था और आज जो मुझे जस्टिस नहीं मिल रहा उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ कि अगर कोई आगे बढ़ता है तो उसको और बूस्टअप करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए, मदद करनी चाहिए, ना कि उसकी बातें को दफन किया जाए, फाइल को डस्ट में जाके फेंक दिया जाए और बोले कि इधर से उधर मेरे को बहुत घुमाया गया है ये केस के लिए। और जब मैंने स्त्री शक्ति को जाके कांटेक्ट किया, बीइंग ह्यूमन को जाके कांटेक्ट किया, तब मैं यहाँ तक पहुँची हूँ कि मुझे कम से कम जवाब मिला है कि आपका प्रूफ है ही नहीं, आपके पास सफिशिएंट प्रूफ ये बताया गया। तब मुझे, मुझे तो सिर्फ घुमाया ही जा रहा है, कल आओ परसों आपका काम क्यों नहीं होगा, ज़रूर होगा, आपका काम हम कर देंगे।